हेलो गाइज, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप लोग groww app पे अकाउंट किस तरह से बना सकते हैं। सबसे पहले तो आप लोग मेरे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है जो, उससे आप लोग बनाइएगा groww app, डाउनलोड करिएगा। मतलब आप लोग अगर उससे डाउनलोड करते हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ इंस्टेंट अपने groww app पे मिल जाएगा, जिससे आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं उसके साथ विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों को जीमेल से लॉगिन कर लेना है। आप लोग किसी भी जीमेल से लॉगिन कर लीजिए। ईमेल सेलेक्ट मैंने कर ली। आप लोगों को याद रखना ये ईमेल आपने पहले groww app ना बनाया हो इस ईमेल से। यहाँ पर आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। आप लोग मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिएगा। देन गाइज ओटीपी आएगा आपके पास, आपको यहाँ पर ओटीपी एंटर कर देना है एंड वेरीफाई में क्लिक कर देना है। मैं ओटीपी एंटर कर देता हूँ। देन गाइज वेरीफाई कर देने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है, जो कि पैन कार्ड में आप लोग देख सकते हैं बीचों बीच लिखा रहता है, वही डालना है। एंड क्रिएट अकाउंट में क्लिक करके आप लोगों का नेम आएगा जो पैन कार्ड में होगा, तो कंफर्म I am में क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर आप लोगों को अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना, जो कि पैन कार्ड और आधार कार्ड में सेम होना चाहिए। देन गाइज नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आप लोगों को जेंडर सेलेक्ट करना है, जैसे मेल, यहाँ पर मैरिड सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। आप लोग जिसके लिए बना रहे हो उसी का सिलेक्ट कर दीजिएगा। यहाँ पर मैं बिजनेस सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप लोग स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग अपनी सैलरी सेलेक्ट कर दीजिए, मतलब इनकम। तो यहाँ पर आप लोगों को नो एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि मेरे ख्याल से अभी आप लोगों को कोई एक्सपीरियंस नहीं होगा ट्रेडिंग के बारे में। आप लोगों को मदर नेम फादर नेम डालना है, जिसका आप लोगों ने पैन कार्ड लगाया है उसी का मदर नेम फादर नेम डालना है। अगर आपने अपना लगाया तो अपना मदर नेम फादर नेम दोनों डाल देने हैं। अब गाइज नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। आप लोग ऊपर सर्च कर लीजिए, जैसे कि मेरा स्टेट बैंक है तो मैंने State Bank of India select कर लिया। यहाँ पर आप लोगों को अपना पिन कोड मतलब आईएफएससी कोड सर्च कर लेना है बैंक का। जैसे कि मैं सर्च कर लेता हूँ, आप लोगों को आपकी ब्रांच मिल जाएगी, उसमें क्लिक कर दीजिए। देन गाइज आप लोगों को एंटर बैंक अकाउंट नंबर का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना अकाउंट नंबर एंटर कर देना है। आप लोग बिल्कुल ध्यान से एंटर करिएगा एंड वेरीफाई बैंक अकाउंट में क्लिक कर देना है नीचे। इसमें क्लिक करने के बाद तीस सेकंड के अंदर ये आपके बैंक अकाउंट में एक रुपये डालेगा एंड बैंक को वेरीफाई कर देगा। आप लोग देख सकते हैं मुझे मनी रिसीव हो गया है। टेक अ फोटो का ऑप्शन आ रहा है। अब आप लोगों को कैमरा में क्लिक करना है नीचे, इसे परमिशन दे दी नहीं है। ऐप इन्फो पर जाकर यहाँ पर परमिशन पर क्लिक करना है। देन गाइज यहाँ पर आप लोगों को परमिशन अलाउ कर देनी है, आप लोग देख सकते हैं। एंड गाइज बैक आने के बाद कैमरा में अगेन क्लिक कर देना है एंड अपना एक फोटो ले लेना है।
आप लोग देख सकते हैं कैप्चर नाउ का बटन ब्लैक हो जाएगा आपका जब सही पोजीशन आएगी तो आपको इसमें क्लिक कर देना है एंड आपका फोटो आपके सामने आ जाएगा, जो भी फोटो है। अगर आपको लुक्स गुड में क्लिक कर देना है आपको, अगर साफ फोटो आया हो, लुक्स गुड में क्लिक करने के बाद थोड़ा देर वेट कर लेना है। अब आप लोगों को अपना यहाँ पर साइन करनी है, कुछ इस तरह से आप लोग साइन कर सकते हैं। मैं साइन कर देता हूँ एंड सबमिट में क्लिक कर दिया। आप लोग देख सकते हैं मैंने साइन कर दिए। अब आप लोगों को यस प्रोसीड में क्लिक करना है। अपना आप लोगों को नॉमिनी नेम डाल देना है। आप लोग किसी को भी नॉमिनी रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं वाइफ लिख देता हूँ। आप लोग यहाँ पर <coughs> किसी को भी नॉमिनी रख सकते हैं, अपने मदर फादर किसी को भी। आप लोगों को उसे वेरीफाई करना होगा, आधार कार्ड से आप लोग वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपली अपना आधार कार्ड सेलेक्ट करके आधार कार्ड नंबर डालिए एंड कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ में क्लिक कर दीजिए। एंड गाइज यहाँ पर फिनिश नॉमिनी एडिशन में क्लिक कर दीजिए। आप लोगों को ध्यान देना नॉमिनी का एड्रेस यहाँ पर टिक होना चाहिए। अब आप लोगों को ई साइन करना है तो proceed to Aadhaar e sign में क्लिक करना है, थोड़ा देर वेट कर लेना है। अब आप लोगों को थोड़ा देर वेट करना है, यहाँ पर लोडिंग होगा। अब आप लोगों को प्रोसीड टू ई साइन में क्लिक करना है। देन गाइस नीचे साइन नाउ में लिखा हुआ लिखा हुआ है ब्लू बटन में, उसमें क्लिक कर देना है, कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को अपना आधार नंबर एंटर कर देना है एंड आप लोगों को स्क्रीन में कहीं भी क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पर जैसे कि मैं सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ आधार नंबर एंटर करने का तो ये नहीं होता है। आप लोग अब स्क्रीन में कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं ये ब्लू कलर का हो गया है एंड सेंड ओटीपी में मैंने क्लिक कर दिया है, ये एक ग्लिच है। अब यहाँ पर आप लोगों को ओटीपी एंटर करके वेरीफाई एज ई साइन में क्लिक कर देना है और हो सकता है ये ग्लिच आपके वीडियो देखने तक सही भी हो जाए। अब आप लोग देख सकते हैं ई साइन हमारा सक्सेसफुल इंस्टेंटली हो चुका है। तो गाइस थोड़ा देर वेट कर लीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपकी प्रोफाइल फोटो नहीं आ रही है, टिक आ गया है एंड यहाँ पर ऐड मनी का ऑप्शन आ गया है, इसमें क्लिक करेंगे एंड ऐड मनी में क्लिक करेंगे तो गाइज ये अभी ऐड नहीं होगा, क्योंकि गाइज अभी आप लोगों को पिन सेट करना होगा। आपको सिंपली groww app कट कर देना है, एक बार अपना कोई भी पिन एंटर कर देना है एंड आपका पिन सेट हो चुका है। अब आप लोग यहाँ पर ऐड मनी में क्लिक करिए एंड मनी ऐड कर सकते हैं। आप लोग यहाँ से सौ रुपये से, से ऊपर ऐड करिए, जैसे कि मैंने डेढ़ सौ रुपये ऐड कर रहा हूँ एंड ऐड मनी में क्लिक कर दीजिए। गाइज ये ऐड मनी करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका रेफर एज अर्न का भी ऑप्शन खुलेगा, नहीं तो नहीं खुलेगा। यहाँ पर आप लोग कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, पेटीएम, फ़ोन पे, जो भी आपका यूपीआई हो एंड यहाँ पर पेमेंट कर देना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पर कोई भी स्टॉक बाय कर लेना है, जैसे कि मैं बैक कर देता हूँ। अब गाइज आप लोगों को मार्केट रिसर्च करके एक स्टॉक को सिलेक्ट कर लेना है, कोई भी स्टॉक आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर।
जैसे टाटा पावर कंपनी का स्टॉक है, यहाँ पर मैं वन मंथ लगाए हुए हूँ। आप लोग यहाँ से मार्केट डेप्थ देख सकते हैं। बाय पर क्लिक करिए, सिंपली एक स्टॉक की कीमत सेलेक्ट कर लीजिए। एंड गाइस यहाँ पर प्राइस मार्केट आप लोगों को दिख रहा होगा नीचे जो लाइव रहता है। अगर आप लोग इसे चेंज करना चाहते हैं थोड़ा देर वेट कर लीजिए, नहीं तो बाय पर क्लिक करिए। बाय पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बाय सक्सेसफुल हो चुका है, तो अब आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा, देखिए कुछ इस तरह से।